तारे सितारे एवं ग्रह नक्षत्र बदलते हैं अपनी चाल और AstroGuru Ji बताते हैं आपकी जन्मराशि का हाल। मित्रों, बहुत बहुत स्वागत है आपका अपने ही चैनल AstroGuru Ji में। मित्रों, यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब यदि नहीं किया हो तो अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को अवश्य दबाएं, जिससे हमारे अगले आने वाले नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। आप नित्य का राशिफल, नई नई ज्ञानवर्धक जानकारियां हमारे चैनल से प्राप्त करते रहें। तो मित्रों, आज आपको हम बताने जा रहे हैं कि दिनांक 14 मई 2020 को देवगुरु बृहस्पति जो है वक्री होंगे। तो देवगुरु बृहस्पति के वक्री होने से सभी 12 राशियों पर विशेष प्रभाव पड़ने वाला है। 12 में से 7 राशि वालों को विशेष उपलब्धि व लाभ के योग बनेंगे। तो शनि और शुक्र ग्रह के बाद गुरु मकर राशि में 14 मई 2020 को प्रवेश करेंगे। देवगुरु बृहस्पति 14 मई की शाम को सात बज के छप्पन मिनट पर 4 महीने के लिए वक्री होंगे। गुरु ग्रह को सृष्टि का आध्यात्मिक ज्ञान प्रदाता ग्रह कहा गया है। गुरु ग्रह से व्यक्ति को ज्ञान, शिक्षा व नेतृत्व करने की क्षमता प्राप्त होती है। तो उत्तराषाढ़ा नक्षत्र के दूसरे चरण तथा मकर राशि में गोचर करते हुए देवगुरु बृहस्पति 14 मई की शाम को सात बज के छप्पन मिनट पर 4 महीने के लिए वक्री हो रहे हैं। यह पुनः 13 सितंबर की सुबह छः बज के दस मिनट पर मार्गी हो जाएंगे। धनु तथा मीन राशि के स्वामी गुरु का वक्री होना पृथ्वीवासियों के लिए विशेष करके केंद्र एवं राज्य सरकार के कैबिनेट मंत्रियों, साधु संतों और अन्य आध्यात्मिक गुरुओं के साथ साथ प्राकृतिक आपदाओं, आंधी तूफानों से अधिक से अधिक आने के संकेत रहेंगे। तो अब जानते हैं सभी राशि वालों के अनुसार सभी 12 राशियों पर गुरु ग्रह के वक्री होने से क्या प्रभाव पड़ने वाला है। तो मेष राशि से आरंभ करते हैं। मेष राशि वालों के अनुसार मेष राशि से दसम भाव में गुरु जो है कार्य क्षेत्र में अनिश्चितता का माहौल बनाएंगे, किंतु शुभ ग्रह होने के फलस्वरूप यह नौकरी, पदोन्नति और स्थान परिवर्तन का योग बनाएंगे। और नई सर्विस के लिए अनुबंध पर हस्ताक्षर करना चाहे तो अवसर ठीक रहेगा। विदेश या दूर यात्रा अथवा विदेशी नागरिकता के लिए आवेदन करना इस समय शुभ रहेगा। किसी नए कार्य की शुरुआत करना भी इस समय के दौरान ठीक रहेगा। अगली राशि है वृषभ। वृषभ राशि वालों के अनुसार आपकी राशि से धर्म भाव में बृहस्पति का गोचर आपकी सामाजिक प्रतिष्ठा तो बढ़ाएगा, किंतु धर्म कर्म के मामलों में अधिक खर्च होगा आपका। संतान संबंधी चिंता से कुछ मानसिक अशांति आपकी बढ़ जाएगी और नव दंपति के लिए संतान प्राप्ति एवं प्रादुर्भाव के योग बनेंगे। भूमि, भवन, प्रकार, प्रॉपर्टी, मकान, वाहन से संबंधित क्रय आदि का संकल्प पूर्ण होने के योग बनेंगे। अगली राशि है मिथुन। मिथुन राशि वालों के अनुसार गुरु ग्रह का राशि परिवर्तन इस प्रकार से प्रभाव देगा।
कि आपकी राशि से अष्टम भाव में बृहस्पति मिले जुले फल देने वाले हैं। स्वास्थ्य पर प्रतिकूल प्रभाव रहेगा। कार्य क्षेत्र में षड्यंत्र का शिकार होने से आपको बचना होगा। गुप्त शत्रुओं से सावधान रहना होगा। अचल संपत्ति के साथ साथ वाहन खरीदने का संकल्प पूरा कर पाएंगे और परिवार के वरिष्ठ सदस्यों से मतभेद ना पैदा हो, इस बात का विशेष आपको ध्यान देना चाहिए। आपके अपने ही लोग आपको नीचा दिखाने की पूरी कोशिश करेंगे। इस समय अवधि में आपको विशेष सतर्क रहने की आवश्यकता रहेगी। अगली राशि है कर्क। कर्क राशि वालों के अनुसार आपकी राशि से सातवें भाव में देवगुरु बृहस्पति का गोचर करना देने के व्यापारियों के लिए काफ़ी शुभ फलदायी रहेगा, किंतु शादी विवाह से संबंधित वार्ता में थोड़ा विलंब हो सकता है और ससुराल पक्ष से रिश्ते आप बिगड़ने नहीं दें, अच्छा संबंध बनाए रखें। इस अवधि के मध्य साझा व्यापार करने से बचें, पार्टनरशिप में कोई कार्य आरंभ नहीं करें और उच्च अधिकारियों से भी मधुर संबंध अपने बनाए रखें। शासन सत्ता का सदुपयोग करें, दुरुपयोग दुरुपयोग करने से बचना चाहिए, वरना कोई बड़ी मुसीबत आपके ऊपर पड़ सकती है। अगली राशि है सिंह। सिंह राशि वालों के अनुसार आपकी राशि से छठे भाव शत्रु भाव में देवगुरु बृहस्पति का वक्री होना गुप्त शत्रुओं से आपको थोड़ी परेशानी दे सकता है। इस अवधि के मध्य अधिक कर्ज के लेन देन से फिजूल खर्ची से आपको बचना चाहिए। किसी को उधार आदि नहीं देना चाहिए और कोर्ट कचहरी के मामले बाहर ही आप सुलझा लें तो आपके लिए ठीक रहेगा। कष्टकर यात्रा भी आपको करना पड़ सकती है और किसी अप्रिय समाचार से मन आपका दुखी व अशांत हो सकता है। इस दौरान आपको धैर्य धारण करने की आवश्यकता अधिक रहेगी। अगली राशि है कन्या। कन्या राशि वालों के अनुसार आपकी राशि से पांचवें भाव में देवगुरु बृहस्पति के वक्री होने से प्रेम संबंधी मामलों में तो आपको नुकसान होगा, किंतु शिक्षा प्रतियोगिता में अच्छी सफलता प्राप्त कर लेंगे और संतान के दायित्व की पूर्ति आप कर पाएंगे। नव दंपति के लिए संतान प्राप्ति प्रभाव योग बन रहा है और परिवार के सदस्यों से आपको विशेष समर्थन व सहयोग मिलता रहेगा। इसके अलावा बड़े भाइयों से मतभेद आप पैदा नहीं होने दें, अच्छा संबंध उनसे बनाए रखें। अगली राशि है तुला। तुला राशि वालों के अनुसार आपकी राशि से चौथे भाव में देवगुरु बृहस्पति का वक्री होना पारिवारिक एवं मानसिक अशांति लाएगा। यात्रा के समय सामान चोरी होने से बचाएं, सावधानी रखें। माता पिता के स्वास्थ्य के प्रति चिंताशील रहें, सतर्क रहें और मकान वाहन से संबंधित क्रय का संकल्प आप पूरा कर पाएंगे। कोई सोची हुई योजना आपकी पूरी हो जाएगी। कार्य क्षेत्र का विस्तार कर पाएंगे और सामाजिक जिम्मेदारियां इस दौरान आपकी बढ़ सकती है, उनका निर्वहन करना आपकी प्राथमिकता होना चाहिए। अगली राशि है वृश्चिक। वृश्चिक राशि वालों के अनुसार आपकी राशि से तीसरे भाव में देवगुरु बृहस्पति का वक्री होना आपके स्वभाव में उग्रता ला सकता है, इसलिए संयम बरकरार अपना बनाए रखें। सामाजिक कार्यों के प्रति जिम्मेदारियों का निर्वहन करें। संतान संबंधी चिंता से आपको इस दौरान मुक्ति मिल जाएगी और शादी विवाह से संबंधित वार्ता भी सफल रहेगी। देने के व्यापारियों के लिए यह समय काफ़ी फायदेमंद साबित होगा।
अगली राशि है धनु। धनु राशि वालों के अनुसार आपकी राशि से दूसरे भाव में देवगुरु बृहस्पति का वक्री होना आपको मिला जुला परिणाम देने वाला है। किसी महंगी वस्तु का क्रय कर पाएंगे, आकस्मिक धन प्राप्ति के योग बनेंगे। आय के नए नए साधन इस दौरान आपको प्राप्त हो सकते हैं अथवा कोई अच्छा अवसर आपको मिल पाएगा। किसी भी अवसर को अपने हाथ से इस दौरान आपको जाने नहीं देना चाहिए। इसके अलावा परिवार में आपसी मेलजोल बना करके आप रखें, टकराव की स्थिति बिल्कुल उत्पन्न नहीं होने दें, तालमेल बनाए रखें। कार्य क्षेत्र में षड्यंत्र का शिकार होने से आपको बचना चाहिए। गुप्त शत्रुओं से विशेष सतर्क रहने की आवश्यकता रहेगी और उच्च अधिकारियों से अपने मधुर संबंध आप बना करके रखेंगे तो आपके सभी काम सरलता से संपन्न हो जाएंगे। अगली राशि है मकर। मकर राशि वालों के अनुसार आपकी राशि में ही देवगुरु बृहस्पति का वक्री होना मानसिक तनाव आपको देगा और कहीं ना कहीं आप में अहंकार का भाव भी पैदा कर सकता है। इससे इस दौरान आपको बचने की आवश्यकता रहेगी, वरना किसी बड़ी मुसीबत में इस, इस समय आप पड़ सकते हैं। अपनी जिद एवं आवेश में आकर नियंत्रण रखते हुए काम करेंगे तो सफलता आपको मिलेगी। शिक्षा प्रतियोगिता में सफलता एवं शादी विवाह संबंधित वार्ताएं आपकी सफल रहेगी। दैनिक व्यापारियों के लिए यह समय काफ़ी लाभकारी सिद्ध होगा। अगली राशि है कुंभ। कुंभ राशि वालों के अनुसार आपकी राशि से हानि भाव में बृहस्पति का वक्री होना कुछ अप्रिय सूचना आपके लिए दे सकता है। भाग दौड़ की आपको अधिकता रहेगी, कष्ट कर यात्रा भी आपको करना पड़ सकती है, आर्थिक नुकसान हो सकता है। अधिक व्यय के परिणाम स्वरूप आर्थिक तंगी का सामना भी आपको करना पड़ सकता है। गुप्त शत्रुओं के साथ ही इस अवधि के मध्य उधार देने व लेने से आपको बचना चाहिए, अन्यथा आपका दिया गया धन वापस आने में संदेह भी हो सकता है। इस दौरान आपको विशेष सतर्कता से कार्य व्यवहार करने की आवश्यकता रहेगी। अगली राशि है मीन। मीन राशि वालों के अनुसार आपकी राशि से लाभ भाव में देवगुरु बृहस्पति का वक्री होना परिवार के बड़े सदस्यों से मतभेद पैदा कर सकता है, किंतु लाभ मार्ग आपका प्रशस्त होगा। रुका हुआ धन प्राप्त होने के योग रहेंगे और रुके हुए कार्य आपके संपन्न होने के विशेष योग रहेंगे। विद्यार्थी वर्ग के लिए समय किसी वरदान से कम नहीं रहेगा, इसलिए प्रतियोगी परीक्षा आदि में अच्छी सफलता प्राप्त करने के लिए आपको मन लगा करके पढ़ाई करना चाहिए, मेहनत करना चाहिए। जितनी अधिक आप मेहनत करेंगे उतना ही परिणाम आप प्राप्त कर लेंगे। और निजी संबंधों में समय आपको सदुपयोग करना चाहिए, समय बर्बाद इस दौरान आपको नहीं करना चाहिए। संबंधों को महत्व देना चाहिए। यह समय आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण समय रहेगा। इस समय आप कोई महत्वपूर्ण कार्य करना चाहते हैं तो उस कार्य के लिए आपको मेहनत भी करना पड़ेगी। मेहनत के साथ साथ आपको आशातीत सफलता भी उसमें मिल जाएगी। तो देवगुरु बृहस्पति के बुरे प्रभाव को दूर करने के लिए, शुभ फलों को प्राप्त करने के लिए इस दौरान आपको विशेष उपाय कर लेना चाहिए। जिन राशियों को अशुभ प्रभाव मिलते हैं उनको विशेष उपाय कर लेना चाहिए कि देवगुरु बृहस्पति की प्रसन्नता के लिए गुरुवार का व्रत आप कर सकते हैं।
और भगवान विष्णु जी की अधिक से अधिक पूजा आप कर सकते हैं। पीपल या केल के वृक्ष की पूजा करना इसमें शुभ माना जाता है। विशेष करके गुरुवार का यदि आप व्रत करें तो व्रत में आप पीले वस्त्र ही पहनें और पीले फल का प्रयोग करें। यदि आप भोजन एक समय करना चाहते हैं तो भोजन में हल्दी मिला करके उसका प्रयोग करें। और इस दिन विशेष करके आप नमक व मसालेदार चीज़ों का प्रयोग नहीं करें, वरना इस व्रत का फल नहीं मिलता है। तो देवगुरु बृहस्पति की प्रसन्नता के लिए इस दिन आप विष्णु भगवान को कच्चे दूध में हल्दी मिला करके, केसर मिला करके उससे अभिषेक करेंगे तो इससे भी देवगुरु बृहस्पति की विशेष कृपा आपको मिलेगी। और पीपल या केल के वृक्ष की गंध पुष्प अक्षर से पूजन करके यदि आप परिक्रमा करेंगे और देवगुरु बृहस्पति के नाम मंत्रों का अधिक से अधिक जाप करेंगे तो गुरु के शुभ फलों को प्राप्त कर पाएंगे। तो मित्रों, आशा करता हूं कि आपको हमारी यह ज्ञानवर्धक जानकारी पसंद आई होगी। यदि आपको पसंद आई हो तो आप हमारे वीडियो को लाइक व शेयर अवश्य करें। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण मित्रों, फिर मिलेंगे।